हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं आपके साथ काले चने की छोले की रैस्पी शेयर कर रही हूँ जिसे बिहार में घुगनी बोलते हैं और जो बहुत ही टेस्टी होती है खाने में तो वीडियो अगर अच्छा लगे यूश्फूल लगे तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर और कमेंट जरूर करें और हाँ फ्रेंड सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकॉन पर क्लिक करके औल को भी क्लिक कर दें ताकि मेरे सवी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके तो चलिए बनाते हैं हम बिहारी फेमस घुगनी तो घुगनी बनाने के लिए म जिसे मैंने भीगो दिया है पानी में रात में आप 5-6 घंटे पहले भीगोने डाल सकते हैं तो देखिए ये फूल कर विल्कुल डवल हो जाते हैं यहाँ पे मैंने कूकर रख दिया है गैस पे गरम होने के लिए क्योंकि डारेक्ट हम इसे कूकर में ही भुन लेंगे और फ दो तेज पत्ता और एक हरी मिर्च और इन सब चीजों को हम भून लेंगे थोड़ा सा उस सकेंड के लिए और इसके बाद यह मैंने लिया है एक आलू आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं नई भी डालें बट थोड़ा सा काले चने अगर आप आलू ना डाले तो थो बालूर डालें फिर मैंने एड़ कर दिया है एक बड़ा प्याज पतले पतले स्लाइसे में कटे हुए इन सभी चीजों को हमें बून लेना है वोल्डन ब्राउन होने तक तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा नमक जिससे हमारे प्याज और आलू फटाफट भून जाएंगे और बहुत ही लाजवाब सबजी बनती है फ्रेंट्स बहुत ही टेस्टी चोले बनते हैं यह काले चने के और बहुत फायदेवंद भी होते हैं तो यह रेखिए हमारे प्याज और आलू बिल्कुल भून चुके हैं कलर चेंज हो चुका है गोल्डन ब्राउन करके हो चुके हैं तो यहाँ पर मैं एड़ कर रही हूँ एक चमच भरकर अध्रक लासुन का पेस्ट और इसे भी हम भून लेंगे अब इसमें मिक्स करके चुके पाउडर एक चोटा चमच लाल मिर्च पाउडर आधा चमच काली मिर्च पाउडर और यह आधा चंच कहली पाउडर और बस इन मसालों को हमें भून लेना है जब तक की तेल अलग ना होने लगे मसालों से आप तब तक भून ले और टमाटर भी गल जाएगा साथ साथ में तो आप इस सबजी को एक बार जरूर ट्राइ करें फ्रेंट जब दो ही घर में कोई हरी सब्जी ना हो। तो आप इसे ट्राइ करें। बहुत ही टेस्टी बनती है कि बहुत ही बड़िया लगती है , पूरी पड़ाठे, यहां तक के चावल के साथ भी बहुत अच्छी लगती है। आप इसे चाहें तो मुर्मूरे के साथ भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है ये खाने में घूगनी और मुर्मूरा तो यहाँ पे अब हमारे मसाले भून चुके हैं, तो मैं एट कर रही हूँ काले चने और चनों को भी हम अच्छी तरह भून लेंगे, दो से तीन मिनट के लिए, फ्लेम को मैंने मीडियम ही रखा है, क्योंकि नहीं तो मसाले तली में लगने लगते हैं तो यहाँ पे मैं एट कर रही हूँ स्वाद अनुसार नमक, जितनी मुझे ग्रेवी रखनी है उस हिसाप से, और ध्यान रहे कि पहले भी हमने प्याज और टमाटर के साथ थोड़ा थोड़ा नमक डाला था, तो आप हिसाप से ही नमक डाले, और नमक डालकर अच्छी तरह मैं मिक्स कर लोगी और इसे एक से दो मिनट तक घुन लोगी, बहुत जादा देर तक हमें चनों को नहीं भुनना है, बस थोड़ा सा ही भुनना है, तो यह हमारे चने भुन चुके हैं, मैं इसमें एट कर रही हूँ पानी, तो यहाँ पे मैंने लगभग बेर ग्लास पानी आट किया है, नौर्मल ग्लास से, जो घर में पानी पिने वी वाली ग्लास होती है उसी से, आपको जिससाब से ग्रेवी रखनी है, उससाब से आप पानी डाल सकते हैं, और आलू के कारण ग्रेवी बहुत ही अच्छी बनेगी, ठीक बनेगी, तो यह मैंने प्रेशर कुकर क ठीक बन कर दिया है, और हम इसे हाइफ्लेम पे तीन सीटी आने तक पका लेंगे, आप एक दो सीटी एक्स्ट्रा भी लगवा सकते हैं, चने सॉफ्ट हो जाते हैं, तो बहुत ही अच्छे लगते हैं, मैंने हाइफ्लेम पे इसमें तीन सीटी लगवाई है, तो यह और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे, जिससे आलू थोड़े मैश हो जाएं, और ग्रेवी थोड़ी गाड़ी हो जाएं, नहीं तो चने अलग-अलग से और ग्रेवी अलग-अलग सी लगती है, तो फिर अच्छे नहीं लगते हैं यह, और यह लाश में मैं आड़ कर धन्या एक मुठी, जिससे हमारे छोले का टेस्ट और भी बढ़ जायाएगा, और बहुत ही काले चने के टेस्टी छोले बनकर बिल्कुल तयार हैं, तो चलिए मैं इने प्लेट में सर्फ करती हूँ, और बहुत ही बढ़ियां लगते हैं, यह चावल, रोटी, पराठे, और कमेंट जरूर कीजिए फ्रेंड्स, और हाँ, इसके उपर मैंने डाला है थोड़ा सा चाट मसाला, जिसके साथ यह और भी टेस्टी लगता है, और थोड़े से हरे धनिये से इसे गार्णिश कर दिया है, तो मिलते हैं हम नेक्स्ट रेसेपी के साथ, बाबाई, थैंक्य थीए फोर वाचिंग।